गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोगों का टॉपिक स्टार्ट हो रहा है फाइनेंशियल अकाउंटिंग की क्लास से, और जो टॉपिक हम स्टार्ट करने चल रहे हैं वो है एनपीओ। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 15 नंबर का क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो एक तो ये तीन, तीन टॉपिक एक साथ हैं, एक तो फाइनल अकाउंट आपका, दूसरा है एनपीओ और तीसरा है आपका, अ, accounts from incomplete record, accounts from incomplete record, ठीक है। ये तीन चैप्टर ऐसे हैं जिनका अच्छा खासा स्टेक है। देखिए अब क्या है, अभी मैं आपको एक बात बताऊं, अभी ये जो समय चल रहा है इसमें आप ये सोचो कि मैं मतलब, अ, जैसा कि हार्ड स्टडी करके और पूरी की पूरी तैयारी कर लूँ, तो मुझे नहीं लगता कि अब उतना पॉसिबल हो पाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पूरा मत पढ़ो, <laughs> मेरे उस पर मत रहो। मेरा कहने का मतलब है कि जैसे कुछ सेलेक्टेड टॉपिक हैं, जैसे सेलेक्टेड टॉपिक का मतलब है जैसे कि आपका एनपीओ हो गया, ठीक है, एनपीओ हो गया, फाइनल अकाउंट हो गया। अब आपको ये पता है कि इन दोनों में से किसी एक का 15 मार्क्स का स्टेक है या 8 नंबर का है, तो जब आपको ये चीज़ पता है तो लगभग 23 मार्क्स तो आपके यहाँ से उठ रहे हैं ना। पार्टनरशिप अच्छे से तैयार कर लो, 15 मार्क्स वहाँ से उठना ही उठना है, तो 23 और प्लस 15 कितने हो गए, 38 मार्क्स हो गए, ठीक है। यानी कि अभी क्या है कि 38 मार्क्स आप पा रहे हो और आपको पास होने के लिए कितना चाहिए, 2 नंबर, और अभी भी आपके पास शॉर्ट नोट 15 नंबर का बचा हुआ है, प्लस, अम, आपके ऑब्जेक्टिव 25 मार्क्स के बचे हुए हैं, तो 40 मार्क्स तो ये हो गया, तो कितना हो गया 78। यानी कि आप थोड़ी सी भी स्टडी करके आप 78 पे पहुंच रहे हो, ठीक है। अब royalty, hire purchase, branch, departmental, ये सब तो आपने पढ़ा ही है, नहीं भी पढ़ा है तो सब छोटे-छोटे चैप्टर हैं, इतना तो तैयार रखो। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो गया, कंप्यूटराइज अकाउंटिंग के क्वेश्चंस हो गए, इनका तो आना कंपलसरी है, ये तो आते ही आते रहते हैं। कंपलसरी इन द सेंस कि ये लगभग हर एग्जाम में पूछे हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे कंपलसरी वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि हाँ आईसीएमआई के दिमाग में आया कि हाँ मुझे नहीं पूछना तो नहीं पूछ सकता, लेकिन मैं एक बात बता रहा हूँ कि हर बार आता है तो जाहिर सी बात है कि आपकी अच्छी खासी तैयारी है, आपको परेशान होने, फाइनेंशियल के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको जो तैयार करना है वो अपना थ्योरी सब्जेक्ट लॉ, उसको स्ट्रांग रखिए आप। ओके, अब हम आते हैं एनपीओ। एनपीओ आपने क्लास 11th में पढ़ा है, जो क्लास 11th में पढ़ा है बस वही सारा कॉन्सेप्ट और उसके सारे चीज़ें यहाँ पे भी अप्लीकेबल होंगी, यहाँ पे कुछ अलग नहीं हो जाता, थोड़े से क्वेश्चंस थोड़े से फ़र्क हो जाते हैं बस, बाकी और कुछ नहीं होता। अभी क्या है कि एनपीओ पहली चीज़ तो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं या कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो एनपीओ की कैटेगरी में आते हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, वो ऑर्गेनाइजेशन जिनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता। सर ऐसे कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो प्रॉफिट मेकिंग जिनका ऑब्जेक्टिव नहीं होता? हॉस्पिटल, यहाँ पे दिया हुआ है such example, such the example of such organisation are, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन है, तो जिम खाना हो गया आपका, sports club, educational institution, public hospital, libraries, cultural club like Rotary, Lions Club, religious institution, charitable trust, ठीक है, ये सब हो गया आपके। These organization get their fund in form of contribution by way of entrance fees, life membership fees, annual subscription, donation, grant, legacies, etc. The accounting of such organization is based on similar principle followed by the other organization. Given the nature of these institutions, there are certain items of revenue and expense that need special understanding so that accounting treatment could be correctly decided. अब कुछ लोग मेरे से कह रहे हैं कि सर हॉस्पिटल कहाँ से आ गया, हॉस्पिटल तो प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन में आता है, आप यहाँ पे कैसे ले-? बेटा मैं अपोलो हॉस्पिटल और सहारा हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ उन हॉस्पिटल की जो कि ट्रस्ट के अंतर्गत है, जैसे कि आ, वो ठाकुरगंज, हाँ ठाकुरगंज, मौल-, मौलवीगंज के आगे जो भी पड़ता है, ठाकुरगंज ही है शायद, वहाँ पे मेरे गाइड थे, मेरे गाइड सॉरी हैं डॉक्टर डी के श्रीवास्तव सर। तो एक मंदिर है वहाँ पे, एग्जैक्टली मैं नाम भूल गया, उस मंदिर के ठीक सामने एक बड़ा सा हॉस्पिटल है, मतलब ठीक ठाक हॉस्पिटल है, और वहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ मतलब बहुत चीप कॉस्ट पे, एक्सरे है, और ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदू के लिए है, वो मतलब सभी धर्मों के लिए है। तो मेरे जो गाइड हैं वो रहते हैं रायबरेली रोड पे और ट्रीटमेंट कराने वहाँ जाते हैं। तो मैंने सर से पूछा कि सर आप ऐसा क्यों करते हो, तो उन्होंने बताया कि वो बहुत अच्छा हॉस्पिटल है। तो मुझे कुछ साइन कराना था, तो उनका फिजियोथेरेपी हो रहा था, तो मैं उस हॉस्पिटल में गया था। तो मैंने वहाँ पे देखा कि वो हॉस्पिटल ट्रस्ट के द्वारा संचालित है। तो ट्रस्ट तो वहाँ पे उनका प्रॉफिट मेकिंग काम नहीं है। उस हॉस्पिटल में पैसा कहाँ से आता होगा? मंदिर से आता होगा। मंदिर में पैसा कहाँ से आता होगा? तो मंदिर में लोग दान देते होंगे, या उसका एक ट्रस्ट बना होगा, उस ट्रस्ट के मेंबर होंगे, मेंबर उसमें कंट्रीब्यूट करते होंगे, उसी कंट्रीब्यूशन पे हॉस्पिटल चल रहा है। ऐसे बहुत से ऑर्गेनाइजेशन या बहुत से हॉस्पिटल आप इंडिया में देख सकते हो जो कि ट्रस्ट पे चलते हैं। Tata memorial cancer hospital trust का हॉस्पिटल है, नॉन प्रॉफिट मेकिंग हॉस्पिटल है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि सर रिलायंस का भी तो हॉस्पिटल है, तो आप समझ लो प्रॉफिट मेकिंग है non profit making, no comment, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं नेक्स्ट, अब देखिए यहाँ CMA INTER में जो एनपीओ है उसके बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, ठीक है, हमें सिर्फ उतना ही मतलब इसमें, क्योंकि हम ये मान के चलते हैं, रीज़न ये है, उसके दो रीज़न, एक तो फाउंडेशन में भी है यही आपका एनपीओ, और दूसरा क्लास एलेवेंथ में भी आपने पढ़ा है एनपीओ, तो इस वजह से जो इंस्टीट्यूट है वो मान के चलता है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप है, लेकिन फिर भी उसने छोटी-छोटी चीज़ें दे रखी हैं। अब आते हैं स्पेशल आइटम। स्पेशल आइटम में क्या कह रहा है, there are certain items of revenue and expense that are unique for the non trading activities, they could be listed as revenue item. Income में अभी हम इनकम की बात कर रहे हैं, रेवेन्यू आइटम आ गए। डोनेशन, डोनेशन में दो टाइप की चीज़ें हैं, पहली चीज़ तो स्पेशल डोनेशन है या नॉर्मल डोनेशन है। अगर नॉर्मल डोनेशन है तो रेवेन्यू है, और अगर स्पेसिफिक पर्पस के लिए है तो वो कैपिटल नेचर का हो जाएगा, वो बैलेंस शीट में जाएगा। फिर entrance fees, entrance fees regular है या लाइफ मेंबरशिप फीस की तरह है, इसका भी ट्रीटमेंट है। सब्सक्रिप्शन आपका प्योर रेवेन्यू आइटम है। ग्रांट्स रिसीव्ड, अब ग्रांट भी डिपेंड करता है स्पेसिफिक है या नॉर्मल है। एक्सपेंडिचर में अब कुछ स्पेशल आइटम है उनकी डिटेलिंग दी हुई है। अब जैसे यहाँ पे एंट्रेंस फीस की डिटेलिंग दी हुई, एंट्रेंस फीस का क्या कह रहा है, these are received at the time of admission of a new member and thus one time fees, they are non recurring in nature, it could be either capitalize as they are non recurring और taken as revenue as per the rule of the institution. ये इंस्टीट्यूशन के रूल के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको कैपिटलाइज करता है या रेवेन्यू करता है, ठीक है, ये इंस्टीट्यूशन के रूल। ओके, अब फिर उसके बाद आ जाते हैं हम डोनेशन पे। डोनेशन क्या कहता है भाई, डोनेशन दो, मैंने बताया ना डोनेशन दो होते हैं। अब एक होता है कैपिटल नेचर का और दूसरा कौन सा नेचर हो गया, दूसरा हो गया रेवेन्यू नेचर। तो सर हमें कैसे पता चलेगा कौन कैपिटल नेचर का कौन रेवेन्यू नेचर का है? अगर डोनेशन स्पेसिफिक पर्पस के लिए, सर स्पेसिफिक पर्पस के लिए मतलब जैसे एग्जांपल के तौर पे सपोज मैंने किसी मंदिर या मान के चलो मैंने किसी मस्जिद में दान दे दिया या मंदिर में दान दे दिया, क्या कह के दान दे दिया कि भाई ये जो मैं पैसा दे रहा हूँ इससे मंदिर अनाथ आश्रम बनाएगा, तो वहाँ पे स्पेसिफिक हो गया ना, वो पैसा का यूज सिर्फ और सिर्फ अनाथ आश्रम में ही होना चाहिए या होगा, तो वो स्पेसिफिक नेचर का डोनेशन है तो वो ट्रस्ट के लिए लाइबिलिटी हो जाएगी। दूसरा दान, दान कौन सा है, वो दान पेटी रहती है ना मंदिर में, वो दान वाला एक रहता है मस्जिद में, दरगाह में, मन, मतलब और भी जगहों पे, तो उसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमारे मन में आया हमने दान कर दिया, सौ रुपये पचास रुपये, क्या उसमें लिख के देते हैं, नोट में लिख के देते हैं कि ये भैया ये जो सौ रुपये मैं दे रहा हूँ इसका सिर्फ इसी जगह यूज़ करना, तो वो किस में चला जाएगा, वो रेवेन्यू में चला जाएगा। तीसरी बात समझो, कि किसी किसी किताबों में ये भी रहता है कि अगर डोनेशन के अमाउंट, डोनेशन स्पेसिफाइड नहीं है, स्पेसिफिक मतलब स्पेसिफिक कुछ बोल नहीं रहा है और अमाउंट अगर उसकी छोटी है तो उसको हम रेवेन्यू मान के चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, they could be used for meeting capital और revenue expense if donation are received for a special purpose, the amount is credited to a fund from which the amount are disbursed. The fund may be invested in specified securities. Income from such investment is credited to fund account only. Small donation amount which are not earmarked or any specific purpose may be treated as revenue receipt. Clear है ये? फिर अब बात करते हैं लिगेसी की। लिगेसी क्या होता है उस पर आ जाइए। लिगेसी भाई, लिगेसी ये है, many times trust are formed in memory of certain person by their will, उनकी वसीयत के अनुसार। In such case after the demise of the person the fund pass on to the institution. Such legacies are of course, of course one time and therefore should be taken to the capital fund. Legacy भी कैपिटल फंड होगा। लिगेसी क्या होता है भाई, जिसके नाम पे ट्रस्ट बना हुआ था, फॉर्म्ड था, वो जब पास हो गया तो उसकी सारी प्रॉपर्टी उसने अपने विल एक वसीयत बना दी कि मेरे मरने के बाद मेरी सारी प्रॉपर्टी मेरे ट्रस्ट में ट्रांसफ़र कर दी जाए, ठीक है। तो जब ट्रस्ट में ट्रांसफ़र हो गया तो वो क्या कहलाएगा, वो लिगेसी कहलाएगा। कोई कैपिटल इन्वेस्ट मरने के बाद हो रहा है ना तो लिगेसी ही होगा, क्योंकि जिंदा आदमी थोड़ा ना लगा रहा है कि हाँ कैपिटल लगा दिया। ओके, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है भाई, इंडोमेंट। इंडोमेंट क्या कहता है, sometimes, sometimes donation are also in form of endowment to be used as, as per instruction of, as per instruction of the donor. These are to be create, treated as capital receipt. Endowment मतलब मैंने कोई पैसा वगैरह दिया और मैंने कहा कि आपको इस तरह से यूज करना है, तो वो इंडोमेंट फंड नहीं बोलते कि भाई ये क्या है, कहीं इंडोमेंट फंड है। मैंने बोला है कि इस तरह से यूज करना है तो इंस्ट्रक्शन मैंने दे दिया ना, स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन दिया है, वही वो कह रहा है। तो जो इंडोमेंट होता है वो भी आपका कैपिटल रिसिप्ट कहलाएगा। फिर उसके बाद life membership fees. Life membership fees में क्या है भाई, लाइफ मेंबरशिप फीस, एक मिनट, हाँ, लाइफ मेंबरशिप फीस क्या कह रहा है? Life membership fees, these could be taken as capital, these could be taken as capital receipt and very every year a charge in debited based on some logic. जब लाइफ मेंबरशिप फीस मिलती, मतलब आपको जीवन, मतलब मैंने मेंबरशिप ले ली, एक तो ईयरली सब्सक्रिप्शन होता है, एक होता है लाइफ मेंबरशिप, मैंने, मैं, मैं उसका जब तक मैं जिंदा रहूँगा तब तक मैं उसका मेंबर रहूँगा, तो मैंने एक, एक मुश्त एक अमाउंट दे दिया, लेकिन वो हर साल ट्रांसफ़र होगा, क्रेडिटेड होगा, मतलब हर साल चार्ज किया जाएगा रिसिप्ट एंड पेमेंट या sorry income and expenditure account में। तो जब हर साल उसमें से एक पार्ट निकालते जाएँगे तो वो तो हमारा रेवेन्यू हो जाएगा, लेकिन जो इकट्ठा मिल रहा है वो तो लाइबिलिटी होगा ना, क्योंकि कैपिटल रिसिप्ट ही होगा। In other word, when received it could be treated as deferred receipt in the balance sheet and every year a specific amount credited to income and expenditure account. Subscription, these are annual receipt and therefore taken as revenue receipt. These must be recognized as revenue for on the accrual concept. अब आ जाओ नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है भाई? अब इन्होंने बताया है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनते हैं, मतलब आपके NON PROFIT ORGNISATION के, वो कौन-कौन से हैं। तो पहला है receipt and payment account. Receipt and payment account is just like cash book, cash book की तरह ही होता है। हमने जो एक्चुअल में रिसिप्ट किया है और हमने जो एक्चुअल में पेमेंट किया है, बस। बैलेंस बीडी ओपनिंग बैलेंस से स्टार्ट होगा और इसका बैलेंस शीट यानी कि आपके पास जो कैश बचा है। This is similar to cash book. Entries are made on cash basis and item pertaining to previous year or current year or subsequent year all are also recorded. Receipt are shown on the debit and payment are shown on the credit. Capital as well as revenue item are entered in the receipt and payment account. This account is a real account in nature. No provision are recorded in this account. The account has an opening and a closing balance which is reflected as an asset in the balance sheet. Features देख लीजिएगा आप लोग। फिर आते हैं income and expenditure account. Income and expenditure account क्या कहता है? This is similar to the profit and loss account and is prepared exactly based on same principle as the name suggested. Only revenue item are recorded herein. Income are recorded on the credit side while the expense on the debit side. Both income and expense must be taken on the basis of accrual concept. This account should reflect only items that are pertaining to current period. Previous and subsequent year item are to be excluded. This account show either a surplus or deficit. Excess of income over expenditure is called surplus. Excess of expense over income is called deficit. यहाँ पे प्रॉफिट या लॉस वर्ड नहीं यूज करते, ठीक है।
बैलेंस शीट, बैलेंस शीट दो बनती है, एक ओपनिंग बैलेंस शीट, एक closing balance sheet. Opening balance sheet से आपको पता चलता है कैपिटल के अमाउंट, और क्लोजिंग बैलेंस शीट में वही कैपिटल के अमाउंट को आप ट्रांसफर करते हो। ओके, अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का इन्होंने एक सिंपल सा फॉर्मेट दिया हुआ है, देख लीजिए। Only revenue expense, only revenue receipt, only related to current period, only related to current period, show इधर सरप्लस, शो डेफिसिट। एक सिंपल सा बात बोलिए। फिर एक क्वेश्चन यहाँ पे, मतलब एक, अ, पॉइंट दिया हुआ है, difference between, uh, receipt and payment account and income and expenditure account, most important theory तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाते हैं, कुछ इन्होंने बातें कही हैं डोनेशन वगैरह के बारे में। Donation received और a particular purpose should be credited to special fund. For example donation received for building should be credited to building fund account. For other donation received by laws और rule of the concern should be followed. मतलब इन्होंने पॉइंट कह रखे हैं वही जो अभी मैंने आपसे ऊपर डिस्कस किए थे, ठीक है। एंट्रेंस फीस के लिए क्या है, एंट्रेंस फीस और, अ, मतलब जैसा रूल और बाईलॉज में उनके लिखा होगा उस हिसाब से है। If there is no such rule, admission or entrance fees paid once by member for acquiring membership should be credited as capital fund. ठीक है, अब हमें डिस्कस करना है सीधा इलस्ट्रेशन नंबर 1। ठीक, इलस्ट्रेशन नंबर 1। अब एक इलस्ट्रेशन है, आप देखिए इलस्ट्रेशन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है। On 31st December 2012, a club had subscription in arrear of rupees 16,000 and in advance 4,000. Subscription कितना था एरियर 31 दिसंबर 2012 को 16,000 रुपये और एडवांस कितना था 4,000 rupees. On the year ended 31st December 2013, the club received a subscription of rupees two lakh eight thousand, of which 10,400 was related to 2014. Club ने रिसीव किया है दो लाख आठ हज़ार रुपये, जिसमें से दस हज़ार चार सौ रुपये रिलेट करता है कब से, 2014 से। ऑन 31 दिसंबर 2012 there were 4 member who had not paid subscription for 2013 at 1600 per person. Write up subscription account for the year 2013. फिर से देख लीजिए क्या कह रहा है। कह रहा है on thirty first, on thirty first December 2012 A club had subscription in arrear. Arrear का मतलब क्या? आउटस्टैंडिंग। कितना है? 16,000। एंड इन एडवांस, एडवांस कितना है? 4,000। ठीक है। During the year ended 31 December 2013 the club had received subscription 2,08,000। Club ने कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव किया? 2,08,000 रुपये। Of which 10,400 was related to 2014. On 31st December 2012, there were 4 members who had not paid subscription for 2013, 1600 per person. Write up subscription account for the year 2013. इन्होंने सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाने के लिए कहा है 2013 का। तो देखिए कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप हेडिंग डाल लीजिए सब्सक्रिप्शन अकाउंट। सबसे पहले by balance BD to balance BD by balance CD and to balance CD। ठीक, क्वेश्चन और कुछ तो नहीं कह रहा इसमें, नहीं सॉरी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, हम्म, ओपनिंग सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग कितना दिया हुआ? 16,000 और एडवांस ओपनिंग कितना दिया हुआ? 4,000। ये दिख रहा है आपको, 16,000 एंड 4,000। ध्यान दीजिएगा, 16,000 और ओपनिंग कितना दिया हुआ है? 4,000। आउटस्टैंडिंग ओपनिंग यहाँ पे मैं आपके समझने के लिए लिख दे रहा हूँ आउटस्टैंडिंग। और ये किस चीज़ का ओपनिंग है? एडी। एडी का मतलब एडवांस। तो जाहिर सी बात है ये क्लोजिंग किसका होगा? आउटस्टैंडिंग का। और ये क्लोजिंग किसका होगा? एडवांस का। By receipt and payment account लिख लो या बैंक अकाउंट करके लिख लो, जो आपने रिसीव किया है 2013 में, तो 2,08,000 रुपये। ठीक, क्लियर है?
देख लीजिए आप क्या कह रहा है। Two lakh eight thousand of which ten thousand four hundred was related to two thousand fourteen. अब जो दो लाख आठ हज़ार रुपये आपने रिसीव किया है उसमें से दस हज़ार चार सौ रुपये रिलेट कर रहा है कब का, दो हज़ार चौदह का। सॉरी एक छोटा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पे। हम्म, आउटस्टैंडिंग असेट है ना हमारी, ओ यस आउटस्टैंडिंग, तो इसका ओपनिंग इधर से, एडवांस हमारे सर पे लाइबिलिटी है, इसका ओपनिंग ये रहा। चलिए अब क्वेश्चन में कह रहा है कि 2013 में जो आपने रिसीव किया है दो लाख आठ हज़ार रुपये, इसमें से दस हज़ार चार सौ रुपये जो है वो 2014 के लिए है। कब के लिए है? 2014 के लिए। यानी कि 2014 का जो एडवांस है, मतलब 2013 में जो आपने दस हज़ार चार सौ रुपये रिसीव किया है वो 2014 का क्या है? एडवांस है। तो 2013 का क्या बन जाएगा? क्लोजिंग एडवांस, क्योंकि 2014 में वही एडवांस क्या होगा 2014 का? ओपनिंग एडवांस। तो यहाँ पे दस हज़ार चार सौ रुपये आप मेंशन कर दीजिए। ठीक। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि चार ऐसे मेंबर्स थे जिन्होंने पैसा नहीं पे किया। 2012 में चार, 2013 में चार ऐसे मेंबर थे जिन्होंने पैसा नहीं पे किया। तो नहीं पे किया तो वो क्या हो जाएंगे? आउटस्टैंडिंग हो जाएंगे ना। कितने हो गए भाई? 6400। क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग 6400। टोटल कर लीजिए, टोटल कितना आ गया? Six thousand plus six thousand four hundred plus two lakh eight thousand, तो दो लाख बीस हज़ार चार सौ। यहाँ पे भी दो लाख बीस हज़ार चार सौ माइनस कर दीजिए, सोलह हज़ार माइनस दस हज़ार चार सौ, तो बैलेंसिंग फिगर कितना आ गया? One lakh ninety four thousand. तो to income and expenditure account में ये जाएगा, या टू जो भी आपका नेट रिसीप्ट है, ब्रैकेट में लिख दीजिए बैलेंसिंग फिगर। देखिए सॉल्व है, ये ऑलरेडी आपका आंसर दिया होगा। वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। अरे यहाँ पे हमने थोड़ा सा गलती ये कर ली कि ये चार हज़ार रुपये मैंने छः हज़ार रुपये ले लिया था, फोर थाउजेंड कर लीजिए, तो यहाँ पे ये एटीन हो जाएगा, तो यहाँ पे दो हज़ार रुपये कम कर लेंगे, ठीक है। ये आपका एक इलस्ट्रेशन हो गया। अब आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट इलस्ट्रेशन क्या है भाई, ये तो और सिंपल और साधारण सा इलस्ट्रेशन है। आइए देखिए, अरे देखिए illustration number two, the sports club of Orissa had received in 2012-13। चलिए अब एक क्वेश्चन है, the sports club of Orissa had received in 2012, 2012-13 2000 towards subscription, दो हज़ार रुपये इनको मिला है सब्सक्रिप्शन के उसमें। सब्सक्रिप्शन फॉर 11-12 अनपेड, अनपेड ग्यारह बारह का अनपेड है, ग्यारह बारह का अनपेड है, यानी कि एक अप्रैल से इकतीस मार्च 2012, ठीक है, 2011-12 का अनपेड है। देखिए 11-12, तो 11-12 की बात कर रहा तो एक, एक अप्रैल से 31 मार्च होगा ना क्लोजिंग आपका, 1 अप्रैल 2011 से 31 मार्च 2012। अब कह रहा है 1 अप्रैल 2012 को दो सौ रुपये अनपेड, यानी कि आउट 1 अप्रैल 2011 से 31 मार्च 2012, ठीक, तो जो 12 का क्लोजिंग होगा वो 1 अप्रैल 2012 को वो ओपनिंग बन जाएगा, ठीक है। फिर subscription paid in advance on 31 मार्च 2012, यानी कि 1 अप्रैल 2012 का ये क्या बन जाएगा, पचास रुपये ओपनिंग एडवांस बन जाएगा। एंड द सेम ऑन 31/3/2013, तो ये चालीस रुपये क्या हो गया, क्लोजिंग एडवांस हो गया। सब्सक्रिप्शन फॉर 2012-13 अनपेड नाइन्टी रुपीज़, यानी कि ये अनपेड है, 12-13 का है, तो यानी कि 31 मार्च 2013 की बात कर रहा है, तो ये क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग हो गया। तो हम करते कैसे हैं, तो जो इसका एक सिंपल सा एक सेट फार्मूला है, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड जो आपको रिसीव हुआ है उसमें प्लस करेंगे, आउटस्टैंडिंग एट एंड लेस करेंगे, आउटस्टैंडिंग एट बिगिनिंग, फिर प्लस करेंगे एडवांस एट बिगिनिंग, लेस करेंगे एडवांस एट एंड, तो जो वैल्यू आएगी वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में ट्रांसफर होने वाली वैल्यू आएगी। अब जैसे इसी क्वेश्चन में देखिए, मैं दिखाता हूं आपको। क्वेश्चन में ऊपर कह रहा है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड 2000, तो 2000 आपने यहाँ पे मेंशन कर दिया, क्लियर। फिर plus outstanding at the end, तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड 90 रुपीज़ आपने जोड़ दिया, तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया 2090। फिर उसमें से आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग दो सौ रुपये माइनस कर दिया 1890, plus advance at the beginning पचास रुपये जोड़ दिया 1940, और एडवांस एट द एंड चालीस रुपये माइनस कर दिया तो बचा कितना 1900, यानी कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कितना जाएगा 1900 रुपये। क्लियर है? अब आप देखिए इलस्ट्रेशन नंबर 3 पर आइए। क्या है भाई इलस्ट्रेशन नंबर थर्ड? कह रहा है the amount of subscription appear in income and expenditure account of South Indian Club is 3000। Adjustment were made in the following. Subscription for 2012 unpaid at 31st January 2013. Opening outstanding out of which 200 was received in 2013. अब इस 400 में से 200 रुपये आपको मिल चुके हैं, ध्यान दीजिएगा 400 रुपये में 200 रुपये मिल चुके हैं 2013 में। 2013 का ये ओपनिंग आउटस्टैंडिंग था जिसमें से 200 रुपये मिल चुके हैं, तो अभी भी आउटस्टैंडिंग कितना बाकी है, याद रखिएगा इस चीज़ को। 2013 सब्सक्रिप्शन पेड इन एडवांस एट 1 जनवरी 2013 100 रुपये, ये ओपनिंग एडवांस है। Subscription paid in advance at 31 दिसंबर 2013 80 रुपये, ये क्लोजिंग एडवांस है। सब्सक्रिप्शन फॉर 2013 अनपेड एट 31 दिसंबर 2013 140। अब ये 140 रुपये क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग और प्लस ये जो 200 रुपये था क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, तो टोटल आपका जो आउटस्टैंडिंग हो गया वो हो गया 340 रुपये। ठीक है, क्लियर है या नहीं क्लियर? अब आइए सीधा क्वेश्चन को देखिए हम सॉल्व कैसे करते हैं। एक फॉर्मेट बनाइए, सॉरी, ऊपर हेडिंग डाल दीजिए subscription account to balance BD, To income and expenditure account, to balance CD, by balance CD, to balance BD, to bank account, bracket में बैलेंसिंग फिगर या कैश अकाउंट या रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, जो भी आप लिखना चाहें। ओपनिंग आउटस्टैंडिंग क्वेश्चन में दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, चार सौ रुपये, और क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, अभी क्लोजिंग की बात नहीं करते हैं, चार सौ रुपये, और ओपनिंग एडवांस दिया हुआ है सौ रुपये। चार सौ रुपये ओपनिंग आउटस्टैंडिंग है और सौ रुपये ओपनिंग एडवांस है। तीन हज़ार रुपये आपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है, और बैलेंस सीडी में यहाँ लिख दीजिए एक सौ चालीस रुपये जो क्लोजिंग था और दो सौ रुपये और। क्यों सर? कह रहा था ना चार सौ रुपये ओपनिंग आउटस्टैंडिंग था, उसमें से दो सौ रुपये मिल गया था, यानी दो सौ रुपये नहीं मिला तो क्लोजिंग में चला जाएगा। तो टोटल क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग कितना हो गया, तीन सौ चालीस। और यहाँ पे बैलेंस सीडी क्लोजिंग एडवांस दिया होगा कितना, अस्सी रुपये। तीन हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, यहाँ पे भी तीन हज़ार चार सौ अस्सी रुपये माइनस कर देंगे, बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा तीन हज़ार चालीस, जो कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में जाएगा। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट, अब एक क्वेश्चन और देखिए। From the following information prepare the subscription account for the year ending thirty first March two thousand thirteen. यानी कि इकतीस मार्च दो हज़ार बारह का जो एरियर, एरियर का मतलब आउटस्टैंडिंग ही होता है, इकतीस मार्च दो हज़ार बारह का यानी बारह का क्लोजिंग है तो तेरह का क्या हो जाएगा, ओपनिंग ही हो, सॉरी एक अप्रैल दो हज़ार बारह होगा, यानी दो हज़ार तेरह का ओपनिंग हो जाएगा ना, बारह तेरह का, तो ये ओपनिंग आउटस्टैंडिंग हो गया, टू बैलेंस बी डी पंद्रह सौ रुपये ये आपने मेंशन कर दिया। फिर कह रहा है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस इकतीस मार्च दो हज़ार बारह, ये भी ओपनिंग आउटस्टैंडिंग हो गया एक हज़ार रुपये, ये आपने यहाँ मेंशन कर दिया। Amount of subscription received during दो हज़ार बारह तेरह, बारह तेरह में आपने कितने का रिसीव किया, चालीस हज़ार रुपये बाई बैंक अकाउंट, ये आपने यहाँ मेंशन कर दिया। Which include five hundred for the year दो हज़ार ग्यारह बारह, जिसमें से पाँच सौ रुपये ग्यारह बारह का है। तो ग्यारह बारह में देखिए कितना बैलेंस था, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ में से पाँच सौ रुपये मिल गया है। ग्यारह बारह का जो आउटस्टैंडिंग था पंद्रह सौ रुपये में से पाँच सौ रुपये मिल गया है, ठीक। ग्यारह बारह पंद्रह सौ फॉर द ईयर तेरह चौदह, यानी कि तेरह चौ, देखो चालीस हज़ार में से पंद्रह पाँच सौ रुपये ग्यारह बारह का मिला है और तेरह चौदह का पंद्रह सौ रुपये मिला है, तो ये तेरह चौदह का क्लोजिंग एडवांस हो गया पंद्रह सौ। क्लियर। अब सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग कितना है एट द एंड, एक हज़ार रुपये, ये आपने मेंशन कर दिया यहाँ पे। और शुरुआत या ठीक, ओपनिंग सब्सक्रिप्शन कितना था? 1500, जिसमें से 500 मिल गया तो बचा कितना है वो 1000। ये हो गया। अभी जो 1000 आउटस्टैंडिंग है तो इसमें ये 1000 ये शो कर रहा है ना, तो 500 तो 11-12 का है, ठीक है। तो जब 511 12 का है तो इसमें से 1000 माइनस कर दो तो बचा कितना है इस साल का? 500। तो टोटल आउटस्टैंडिंग कितना हो गया? 1500। टोटल करेंगे तो 42,500, यहाँ पे भी 42,500, बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा? 39,500। फिर एक और पॉइंट है।